सर्दी का सीज़न हो और मूली का अचार घरों में ना डाला जाए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। और यही वो सीज़न है, यही वो टाइम है जब बाज़ारों में आपको अच्छी और सस्ती मूली मिल जाएगी। मूली और मिर्च लेकर आइए और बहुत ही चटपटा सा टेस्टी सा अचार बनाकर रख लीजिए, साल भर एंजॉय कीजिए। इस अचार में वो मसाले ऐड हैं जो आपकी हेल्थ के लिए भी अच्छे हैं। लाइक दीजिएगा दोस्तों और शेयर कीजिएगा इसे अपने दोस्तों के साथ।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उमा रावत और स्वागत है आपका FoodzLife में।
आज हम मूली का और मिर्च का मिक्स करके अचार बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने दो मूली ले ली है। आप अपनी ज़रूरत के अनुसार ज़्यादा या कम मूली लेकर इसका अचार डाल सकते हैं। सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, मूली को अच्छे से रगड़ रगड़ कर धो लेंगे। उसके बाद इसे थोड़ा पानी सूखने देंगे इसका, एंड then इसे इस तरीके से पील कर लेंगे, छील लेंगे। उसके बाद इसका head and tail part remove कर देंगे, इसका कोई काम नहीं होता। यहाँ पर हमारी मूली छिलकर तैयार है। अब हम इसको कट करेंगे। कट कैसे करना है आप अपनी सुविधा के अनुसार और पसंद के अनुसार इसके गोल टुकड़े काट सकते हैं, या फिर मूली को तीन तीन इंच के टुकड़ों में काटिए एंड then इसको फ्रेंच फ्राइज जैसे कि फिंगर चिप्स होते हैं ना, वैसे काट लीजिए इस तरीके से लंबाई में। जैसे आप खाना पसंद करें वैसे इसको काटिए और अचार बना लीजिए। मूली काटते टाइम आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है, मूली को बहुत ही पतला नहीं काटिएगा, इसमें क्रंच रहे इसके लिए इसके थिक टुकड़े काटिएगा। मूली हमारी कट कर तैयार है। अब साथ ही साथ हम मिर्च को भी काट कर तैयार कर लेंगे। हमने यहाँ पर दो मूली के लिए 10 से 12 मिर्च ले ली है। ये तीखी वाली हरी मिर्च है, आप कम तीखी यानी कि लाइट ग्रीन मिर्च भी ले सकते हैं, इसके साथ अचार डाल सकते हैं। तो मूली के साथ साथ हमने मिर्च को भी वॉश कर लिया था और सुखा लिया है। अब हम पहला काम क्या करेंगे, इसके डंठल रिमूव कर देंगे। ये जो क्राउन एरिया होता है ना, इसको हटा दीजिए। इसको अगर रखेंगे तो अचार आपका ख़राब हो सकता है। तो अचार जब भी डालें मिर्च के डंठल ज़रूर रिमूव कर दें। अब बात आती है मिर्च को काटेंगे कैसे। आप इसके छोटे टुकड़े भी कर सकते हैं या फिर मूली के जैसे टुकड़े काटे हमने जिस साइज़ के, उतने साइज़ के इसके मिर्च के टुकड़े भी कट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर एक मिर्च के चार टुकड़े करेंगे स्लिट करके इस तरीके से। अगर मिर्च आपको तीखी लगती है तो आप इसके बीज मिर्च को थोड़ा झटक दीजिए और इसके बीज अलग हो जाते हैं इस तरीके से। इससे मिर्च का तीखापन थोड़ा कम हो जाएगा। अब नेक्स्ट काम हम क्या करेंगे, एक बोल में मिर्च और मूली दोनों शिफ्ट कर लेंगे और इसको मैरिनेट करेंगे थोड़ी देर के लिए। तो इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे और दो छोटे चम्मच हम इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। ये नमक मिला देने से होगा क्या, मूली और मिर्च का जो एक्सेस पानी है जिससे कि अचार ख़राब हो सकता है, ये बाहर आ जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, इस मूली को उस पानी से निकाल कर सुखा लेंगे। तो ऐसे हम मिक्स करके इसे रख देंगे आधे एक घंटे के लिए। उसके बाद हम देखते हैं। तो इसे ढक कर रखेंगे साइड में। अगर आपके पास समय है तो इसे रात भर के लिए यूं ही छोड़ दें, नेक्स्ट डे देख लें।
एक घंटे के बाद हम चेक कर लेते हैं, मूली ने काफ़ी सारा पानी रिलीज़ किया है और जब आप इसे एक घंटे के लिए रखेंगे ना तो इसे बार बार चला दीजिएगा। पंद्रह मिनट पे इसे ऐसे टॉस कर लीजिए ताकि ऊपर नीचे सारे टुकड़े नमक के साथ मिक्स हो जाएँ। तो अब हम इस पानी से मूली और मिर्च को बाहर निकालेंगे, क्योंकि ये पानी इस मिर्च और मूली के अचार को ख़राब कर सकता है। तो हम इसे निकाल लेंगे और अब हम क्या करेंगे, इसे एक कॉटन के सूती कपड़े पे डालकर सुखा लेंगे। अगर धूप आती है अच्छे से तो धूप में सुखा लीजिए एक घंटे के लिए, या फिर आप इसे फ़ैन के नीचे तीन से चार घंटे डाल दीजिए, ये सूख कर तैयार हो जाएँगे। बचा हुआ नमक और हल्दी का पानी क्या करेंगे, इसे फेंक देंगे, इसका कोई इस्तेमाल नहीं होगा इस अचार में। अब हम अचार के मसाले देख लेते हैं। मूली के अचार में बहुत ही संतुलित और थोड़े अलग टाइप के मसाले जाएंगे। इस अचार में हम शामिल करने वाले हैं एक छोटा चम्मच जीरा। ये सारे साबुत मसाले हैं, इन्हें भून कर पीस कर इस्तेमाल करेंगे। एक छोटा चम्मच अजवाइन, दो बड़े चम्मच ब्लैक मस्टर्ड सीड्स। ये है काली राई। ये एक दो तरीके की राई आती है, एक बहुत ही बारीक होती है, हमने वो नहीं ली है, हमने मीडियम साइज़ की राई ली है। इसके साथ ही साथ हम यहाँ पर एक बड़ा चम्मच राई दाल लेंगे। ये आपको सुपरमार्केट या फिर किसी भी किराना शॉप पे मिल जाएगी। अगर नहीं मिलती है तो मत डालिए, एक चम्मच काली वाली राई और बढ़ा लीजिए। दो बड़े चम्मच काला नमक ऐड करेंगे इसके अंदर और 10 से 12 काली मिर्च के दाने ऐड करेंगे। अच्छे कलर के लिए दो बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे और आधे छोटे चम्मच हींग ऐड करेंगे। इसके साथ ही साथ मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल ऐड करेंगे। ये तेल अचार के लिए बेस्ट होता है, अगर आप नहीं यूज़ करते हैं तो आप कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच मेथी दाना ऐड करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम मसालों को भून लेते हैं। एक पैन गरम करेंगे और इसमें एक छोटा चम्मच मेथी दाना ऐड कर लेंगे। जीरा और अजवाइन भी इसके साथ ही साथ ऐड करेंगे। काली मिर्च के दाने भी इसी के साथ ऐड करेंगे और इन्हें भून लेंगे हल्की आंच पे जब तक कि इनमें से अच्छी सी खुशबू ना आने लग जाए। मसालों को भून लेने से होता क्या है, हमारा अचार जल्दी ख़राब नहीं होता क्योंकि उसमें नमी नहीं जा पाएगी तो अचार ख़राब कैसे होगा। और दूसरी बात, अचार का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। मसाले भुन चुके हैं, गैस की आंच को बंद कर देंगे और इसके साथ ही साथ इसके अंदर हम राई ऐड करेंगे ताकि जो एक्सेस नमी होगी या राई के अंदर ये निकल जाएगी। तो पैन गरम है और इसे भी थोड़ा सा हम चला लेंगे इस तरीके से ताकि इसकी नमी निकल जाए और इन मसालों को ठंडा करके पीसेंगे। जब तक ये मसाले ठंडे होते हैं, सेम पैन लेंगे, पैन गरम है और इसके अंदर हम सरसों का तेल गरम कर लेंगे। सरसों का तेल थोड़ा सा तीखा होता है, इसका तीखापन निकालने के लिए हम ये तेल गरम कर लेंगे ताकि आप इसे इंस्टेंट खा सकें। और अचार, सरसों का तेल हम क्यों इस्तेमाल करते हैं अचार के अंदर, ताकि इसका जो तीखा फ्लेवर होता है ये अचार को ख़राब नहीं होने देता, इसमें फंगस नहीं लगता है। तेल को धुआं उठने तक गर्म करना है। इस तरीके से धुआं उठने लग जाए तभी आप गैस की आंच को बंद करें और तेल को ठंडा कर लें, उसके बाद इस्तेमाल करें। तो जब तक तेल ठंडा होता है बाकी की तैयारियां कर लेते हैं।
अचार के मसाले ठंडे हो चुके हैं, इन्हें मिक्सी के एक छोटे जार में शिफ्ट कर लेंगे और पीस लेंगे। इससे पहले साथ ही साथ कुछ मसाले ऐड कर लेंगे। मिर्च पाउडर ऐड कर लेंगे दो बड़े चम्मच, नमक ऐड करेंगे दो छोटे चम्मच, ये काला नमक है, और इसके साथ ही हम हींग ऐड कर लेंगे इसके अंदर। हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच ऐड करेंगे और एक छोटा चम्मच या आधा छोटा चम्मच सफ़ेद नमक ऐड कर लेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड कीजिएगा और अब इसे हम दरदरा पीस लेंगे। मसालों को दरदरा पीसने से होता क्या है, जो इसके चंक्स होते हैं मुंह में आते हैं तो बहुत टेस्टी लगता है अचार। अब इसके अंदर हम राई दाल भी ऐड कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे। अचार का टेक्सचर आप देख सकते हैं। राई दाल ऐड कर लेंगे इसके अंदर। राई दाल टोटली ऑप्शनल है, अगर है तो ही डालिएगा, अदरवाइज़ परेशान मत होइएगा। इधर हमारे मूली और मिर्च के टुकड़े भी सूख कर तैयार हैं। इन्हें इतना सुखाना है कि इनके ऊपर की नमी निकल जाए, इनके टुकड़े कड़क नहीं होने चाहिए, बस आपने इतना ध्यान रखना है। अब एक बोल लेंगे और इसके अंदर हम मसाले तैयार कर लेंगे। तो जो हमने तेल गरम किया था उसकी थोड़ी क्वांटिटी इसके अंदर लेंगे और अचार के मसाले मिक्स कर लेंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे तेल के साथ और इसे थोड़ी देर ढक कर रखेंगे ताकि ये जो मसाले हैं इसमें जो राई पड़ी है ये फूल जाए। इसे ढककर रख देंगे लगभग 15 से 20 मिनट के लिए। उसके बाद देखते हैं। यहाँ पर तेल ऊपर आ चुका है और मसाले नीचे हैं, मतलब मसाले अच्छे से फूल चुके हैं। ज़्यादा टाइम के लिए भी आप रखेंगे तो भी बेटर है, बट ये अचार के साथ मिलकर भी फूलते हैं। तो अब इसके अंदर हम अचार के टुकड़े ऐड कर लेंगे, मिर्च और मूली के टुकड़े ऐड करेंगे और इसके साथ साथ इसके अंदर हम सफ़ेद सिरका ऐड करेंगे। आप सफ़ेद सिरका की रेसिपी चाहते हैं, सस्ते दामों में बनाना चाहते हैं तो हमें बताइए, हम आपको उस रेसिपी का लिंक देंगे। आप इस अचार के अंदर कोई भी विनेगर ऐड कर सकते हैं, जैसे कि एप्पल साइडर यानी कि सेब का सिरका या फिर गन्ने का सिरका, जामुन का सिरका, कोई भी सिरका चलेगा। अचार में सिरका ऐड कर देने से होता क्या है, आपका अचार खट्टा हो जाएगा और साथ ही साथ इसमें फंगस नहीं लगेगा, अचार ख़राब नहीं होगा सालों साल तक। अच्छा, अगर आप विनेगर नहीं खाते तो आप इसके अंदर नींबू का रस ऐड कर सकते हैं या फिर आमचूर पाउडर खट्टा करने के लिए इसमें आम की खटाई, पिसी हुई खटाई आती है ना, वो ऐड कर सकते हैं। बचा हुआ तेल भी इसके अंदर हम ऐड कर लेंगे और मिक्स कर लेंगे। अचार देखकर आपको लग रहा होगा ना कि कितना ज़्यादा टेम्पटिंग बना है। जब आप इसे ट्राई करेंगे और खाकर देखेंगे तो ये रियली बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। इस अचार में वो मसाले ऐड हैं जो आपकी हेल्थ के लिए भी अच्छे हैं, जैसे कि काली मिर्च, अजवाइन, हींग, मेथी दाना, जीरा, ये और काला नमक भी। ये सारे मसाले आपके हेल्थ के लिए अच्छे हैं। इस सर्दी के मौसम में आप mooli ka achar ज़रूर बनाकर रख लीजिए और इसके काफ़ी सारे हेल्थ बेनिफिट्स उठाइए। अब इसे स्टोर कैसे करना है ये भी जान लीजिए। कोई कांच का कंटेनर ले लीजिए या फिर प्लास्टिक भी चलेगा, good food grade plastic material लीजिएगा। आपके जार सूखे होने चाहिए, नमी नहीं होनी चाहिए। कांच का जार लेते हैं, स्टरलाइज कीजिए, उसके बाद इसके अंदर अचार स्टोर कीजिए। इससे अचार आपका लॉन्ग टाइम के लिए चलेगा, ख़राब नहीं होगा।
अचार की बॉटल के मुंह पर एक कॉटन का कपड़ा बांधिए एंड then lid लगाइए और इसे चार से पाँच दिन की धूप दिखाइए, जिससे अचार आपका जल्दी मैच्योर हो जाए सनलाइट में। अगर सनलाइट नहीं आती है, मतलब धूप नहीं आती आपके घरों में, तो आप क्या कीजिए, इसके ऊपर इतना तेल ऐड कीजिए जिससे कि अचार तेल में डूब जाए, जिससे लॉन्ग टाइम के लिए चलेगा, साल भर भी ख़राब नहीं होगा। और थोड़ा सा विनेगर ऐड कीजिए एक चम्मच और थोड़ा नमक स्प्रिंकल कीजिए ऊपर इसकी सतह पर, जिससे अचार ख़राब नहीं होता। अचार अच्छा लगा है तो एक लाइक दीजिएगा दोस्तों और शेयर कीजिएगा इसे अपने दोस्तों के साथ। Thank you so much for watching. Take care, bye bye.